नमस्कार मैं हूँ दीपशिखा जिंग आजपूत और आप देख रहे हैं इंडिया नूस खबर के शुबात एक बड़ी जानकारे के साथ करते हैं जो इस वक्त आ रही है यहां आपको बता है जोल प्रिशासन ने सपर डेलिगेशन को अजासत नहीं दी जेल प्रिशासन ने सपर डेलिगेशन को बैरंग लोटा दिया और आजब खान से यह सपर डेलिगेशन नहीं मिल पाया आजब खान ने खुद मिलने से इंकार किया है यह सूत्रो के हवाले से जानकारी आ रही है आजब खान को लेका रविदास महरोत्रा का भी बड़ा बयान आया हुनोंने कहा कि जेल में आजब की हत्या हो सकती है यह बड़ी जानकारी है और एक बड़ा बयान भी है क्योंकि जिस तरह से बात कही गई है कि जेल में आजब खान की मौत हो सकती है हत्या की जा सकती है तो अपने आप में एक बड़ी खबर है गड़ तलब है सूत्रों के हवाले से जानकारी आ रही है कि आजम खान ने खुद मिलने से बना कर दिया है लेकिन इस बीच रविदास महरूत्रा ने भी एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने जेल में आजम खान की इसलिए उन्हें मिलने की अजासत नहीं दी गई है आजम खान को लेकर दूसरी तरह रविदास महरूत्रा ने एक बड़ा बयान दिया है और ये बयान काफी बड़ा है क्योंकि उन्होंने कहा है कि आजम खान की जान को खत्रा है जेल में उनकी हथ्त्या हो सकती है तो बयान निकल कर सामने आया है जिसमें रविदास महिरोत्रा ने कहा है कि आजम खान की ज्रेल में हत्या की जा सकती है सपा नेता रागवेंद्र दूबे हमारे साथ जुड़ गए हैं जिस तरह से सपा का एक डेलिकेशन पहुंचा था और उसे बैरन लोटा दिया गया है अभी क्या कहना है आपका इस पूरे मसले पा क्योंकि दूसरी तरह ये बयान भी निकल कर सामने आ रहा है कि आजम खान की हत्या हो सकती है और ये बयान रविदास महरोत्रा ने दिया है जी देखिए उन्होंने बयान इसलिए दिया कि अकर प्रस्निद मंडल मिलने गया है तो वो कोई राजने तक कह दिया है कोई आतंगवादी सोड़े हैं जिसे मिलने नहीं दिया गया बuis लोग तंद्र के हद्ड जिस तरीके से सरकार कर रही है जी सेमपल सी बात थी कि वहां पर मिलने गए और उन को मिलने देना चाहिए था आजम खान से नहीं मिलने देना बहुत सारी संका पैदा करती है क्या और बताना चाहते है कि इसे मुलाकात करना चाहते हैकि ऐसा उन मिलने दिया गया जिला पर सासन बताएगा या उत्तर प्रदेश की सरकार बताएगी कि क्यों नी मिलने दिया गया तो असंका तो निश्चत रूप से भारती है कि या पकुछ गलत करती है। अजरें से क्यों मना कर देंगा एफसे लगता है कि अभी आपने कहा की जेल्ट प्रशाशन की तरős demasiado नुए किया गयाend आपको क्या लगता है कि Am但 इसा कि ़ूप निश्चत रूं तो कि आजम खान नौबार बिन्हाट रहें। बहुत पुराने नेता है। इस तरीके से उनके साथ अगर बेवार हो रहा है तो ये बहुत इक गलत है। निंदे निगए और इसकी आलोचना होनी चाहिए। और सरकार को भी दियान देना चाहिए कि यह क्यों कर रहे हैं कि जो भी मिलने जा रहा हैं उनसे मिलने देना चाहिए यह तो लोग तांतरे का दिकार है और उनका हरन नहीं होना चाहिए उसका बीजेपे नेता आलोक अवस्तियमासा जुड़ गए हैं आलोक जी जहां एक तरफ सपा का डेलिगेशन यहां पहुचा था आजम खान से मिलने के लिए तो दूसरी तरफ जो महरोतरा है उन्होंने ये बात कही है कि उनकी जान को खत्रा है आजम खान की जान को खत्रा है अभी जो इस्तिती बनी हुई है इसको लेका क्या कहें गया देखें यह बात सही है कि जो आजम खान के लिए पाजितर ने तो नहीं कहा कि आजम खान अगले चादरों के साथ आप नहीं रहना क्याते है आज जो है जो तरह के से उन्होंने समाजवदी पार्टी के टेलिगिशन से मिलने रमना कर दिया है जाने कि वो एक नई रहा पर चल चुके है जैसा कि शुपाल अजोजी पहले इसके वारे में बता चुके थे और यहाँ समाजवदी पार्टी के अपना अंसर कला है किसी के समान करना नहीं चाहते हैं किसी ऐनी की सेनियुर लीडर की इस्थ नहीं खरते हैं तो उनके सब कौन रहना चाहेगा तो मुझे लगता है कि यह है अकले सादों के नेतरत पे यह बहुत-बड़ा सवाली अच्छिन लग चुका है और जिससे कि उनके सब बड़े लीडर उनको छोड़ों सोड़ों के जा रहा है आपने हादी में देखा रोगा कई सारे ठीक ठीक है ठीक है ठीक है आलोग जी क्या लगता है आपको कि आजम खान अगर यहां से बाहर आते हैं तो वो शिपाल यादव को जॉइन कर सकते हैं 20 में रहे थे आज 26 महिने से आजम खान जेल के अंदर बंध है तो लगता है कि प्रदेश में भाजपा की सरकार ने लोग तंत्र की हत्या कर दी है